अस्सलाम वालेकुम। आज 25 दिसंबर है, कायद आज़म की पैदाइश का दिन। तो what would be better than discussing him through the book of Stanley Wolpert Jinnah of Pakistan. ये बहुत अच्छी बुक है। मेरे ख्याल में अगर किसी ने कायद आज़म की पर्सनालिटी को एक न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से थॉरली पढ़ना है तो इस बुक से बेहतर कोई बुक नहीं है। और वो जो फेमस लाइंस हैं, हर कोई सुनाता रहता है, कहता रहता है, कोट करता रहता है कि few individuals significantly alter the course of history. वो जो लाइंस हैं वो इसी बुक के प्रीफेस की हैं, Jinnah of Pakistan की। इसी बुक के प्रीफेस में वो एक बड़ा अनफॉर्चुनेट इवेंट भी डिस्कस करते हैं कि जब उन्हें कलेक्ट करना था डाटा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मुतल्लिक अपनी किताब लिखने के लिए, तो वो 1980 में जो दीना वादिया हैं कायद आज़म की बेटी, उनके पास गए और उनसे जाके कहा कि अपने वालिद के बारे में कुछ बताएं जो लोगों को ना पता हो। तो उन्होंने कहा कि मैं नहीं बताना चाहती। She was very reluctant to talk about her father. और जब वो उनके बेटे Nusli Wadia, an Indian businessman, irony check करें कि इंडियन बिजनेसमैन, उनके पास गए, उनसे पूछा कि आप हमें अपने नाना के बारे में कुछ बताएं, तो उन्होंने कहा कि I was four at the time he passed away, तो मुझे उनके बारे में कुछ ख़ास पता नहीं है। फिर उनके दामाद के पास गए, नवील वादिया के पास, तो उन्होंने कहा कि he never approved our marriage and acknowledge me as his son in law, तो मैं उनके बारे में क्या बताऊँ, मुझे उनके साथ इंटरेक्ट करने का मौका ही नहीं मिला कभी। बुक जो है स्टार्ट कराची से होती है, एंड कराची पे होती है, लेकिन जो स्टार्ट वाला कराची है वो काफ़ी एंथुजियास्टिक है। उसमें जिन्ना का कैरियर जो है वो फ्रॉम ज़ीरो टू हीरो बनने के बारे में, और जो एंड वाला कराची है उसमें काफ़ी सारी जो है ना मतलब बिटर मेमोरीज़ हैं, हार्श मेमोरीज़ हैं हम पाकिस्तानियों के लिए और कायद आज़म के लिए ख़ुद भी। बुक में जो है वो जिक्र करते हैं ऑब्वियसली स्टार्ट से कि कायद आज़म जो है वो उनके वालिद साहब जो हैं तीन भाई थे, कायद आज़म वगैरह ख़ुद जो थे ये सात बहन भाई थे, तीन भाई थे, चार बहनें थीं। फ़ातिमा जिन्ना जो थी सबसे छोटी थी और उन्हीं से कायद आज़म एक बॉन्ड क्रिएट कर पाते हैं और सिर्फ वही इनकी फैमिली में, इमीडिएट फैमिली में और डायरेक्ट डिसेंडेंट में से वही हैं जो इनके साथ पाकिस्तान आती हैं और इसके अलावा कोई भी पाकिस्तान नहीं आता। एक और फैक्ट जो Stanley Wolpert रिवील करते हैं इस बुक की तवस्सुत से वो ये है कि कायद आज़म का सिंध मदरसतुल इस्लाम में जो नाम रजिस्टर्ड है ना, वहाँ कायद आज़म की डेट ऑफ बर्थ 20 अक्टूबर 1875 लिखी हुई है, जबकि कायद आज़म बाद में बड़े होकर अपनी डेट ऑफ बर्थ 25 दिसंबर 1976 लिखते रहे हैं। यहाँ मैं ये भी मेंशन करता चलूँ कि सर फेडरिक थे जिनका होम ऑफिस था लंदन में, तो उनको कायद आज़म बहुत अपील की और उन्होंने कायद आज़म को जॉब ऑफ़र की कि तुम लंदन में जाके मेरा ऑफिस जो है उसको संभालो और वहाँ काम करो। और वहाँ जाके उन्होंने ना सिर्फ जॉब की लेकिन वहाँ बार एट लॉ में दाखिला भी ले लिया। और उनके मुतल्लिक कहा जाता है कि वो साथ ही थिएटर था कोई एक, उसमें भी काफ़ी इंटरेस्ट लेते थे। उनके उन्होंने अपने वालिद को लिख के भी भेजा कि मैं एक्टिंग करना चाहता हूँ, लेकिन उनके वालिद ने कहा कि it will not bring a good omen to our family, हमारा नाम जो है ख़राब होगा, टार्निश करोगे हमारे नाम को तुम एक्टिंग करके। तो कायद आज़म ने इसलिए उसको let go कर दिया।
तो सरोजिनी नायडू लिखती हैं कि कायद आज़म जब भी कोई केस लड़ रहे होते थे तो it was not less than a piece of art artistic type के थे कायद आज़म। ऐसे अपना केस लड़ते थे कि लोग कतार दर कतार खड़े होकर देखना पसंद करते थे कायद आज़म के केस लड़ते हुए। तो यहाँ वो चैप्टर का एंड कर देते हैं पहले का, और इस चैप्टर की एंड की जो लाइंस हैं बड़ी मज़े की हैं। कायद आज़म जो है अपनी फुफ्फो मन भाई उनसे बड़े इंस्पायर्ड थे। वो मुंबई में रहती थी तो उन्हीं के पास छुट्टियों में भी जाते होते थे मुंबई। तो उन्होंने यूके से वापसी अपने कैरियर के लिए कराची के बजाय मुंबई को चुना। और कराची वो कब आए, इसको बड़े बड़े प्यारे अंदाज से Stanley Wolpert लिखते हैं कि nothing short of the partition of India would bring him back to live in Karachi and that only briefly to found a new nation brief before dying. वो कराची सिर्फ तब आया जब पार्टीशन हुई, उनको ज़बरदस्ती लाया गया कराची, वरना शायद कराची कभी ना आते। कायद आज़म का जो करियर है ना, उसका आगाज़ होता है बम्बई से। बम्बई में कायद आज़म के एक दोस्त होते हैं जो कायद आज़म को उस time advocate general John Macpherson से मिलवाते हैं। जॉन मैकफरसन इतने इंस्पायर होते हैं कायद आज़म से कि फ़ौरन जॉब ऑफर कर देते हैं अपने ऑफिस में। कायद आज़म उनके जो ऑफिस में जॉब करना शुरू कर देते हैं और जॉब करते करते फिर अचानक उनको एक दिन पता चलता है कि चार सीटें हैं मजिस्ट्रेट्स की और उनमें से एक सीट जो वो वैकेंट होने लगी है, तो वो उसके लिए अप्लाई करने जाते हैं जो उस time governing body, judicial governing body का मेंबर होता है चार्ल्स ओलिवांट, उसके दफ्तर में। चार्ल्स ओलिवांट भी इतना इंस्पायर होता है कायद आज़म से कि वो फ़ौरन उसको जॉब ऑफर कर देता है। जो कायद आज़म इस तरह मजिस्ट्रेट बन जाते हैं बम्बई के अंदर। लेकिन ये जॉब कायद आज़म को इतनी फरसूदा और इतनी बोरिंग लगती है कि कायद आज़म फ़ौरन इससे रिज़ाइन कर देते हैं, वापस बार के अंदर चले जाते हैं और दोबारा केसेस वगैरह लड़ना अपना शार बना लेते हैं। यही वो लाइन है, चार्ल्स ओलिवान जो है कायद आज़म को ऑफ़र करता है पंद्रह सौ रुपये जॉब के लिए मजिस्ट्रेट के, लेकिन कायद आज़म कहते हैं कि इतने तो मैं एक दिन में बना लूँगा, और soon he started doing it. Political career की अगर बात करें तो कायद आज़म इंस्पायर होते थे पॉलिटिकली दादा भाई से, फ़िरोज़ शाह मेहता से, जिनको अनक्राउंड किंग ऑफ मुंबई कहा जाता था उस टाइम, और गोखले से। ये सारे जो थे ये मॉडरेट पॉलिटिक्स करते थे, लिबरल पॉलिटिक्स करते थे। जैसा कि नेहरू अपनी किताब एन ऑटोबायोग्राफी में लिखते हैं कि 1910 से लेकर 1920 का जो दौर है ये मॉडरेट पॉलिटिक्स का है। इसके बाद एक्सट्रीमिस्ट पॉलिटिक्स शुरू हुई इंडिया के अंदर और मतलब रेडिकलाइज होना शुरू हो गई। तो इसी के तनाजुर में मैं बताना चाहूँगा कि गांधी और कायद आज़म का इख्तलाफ कहाँ हुआ। गांधी जंग अज़ीम अव्वल के दौरान रिक्रूट करते रहे लोगों को जंग के लिए, और कायद आज़म उस टाइम ख़त व किताबत करते रहे कि आप हमें एज अ डिपेंडेंसी ना लेके जाएं, हम आपके फ्रीडम के लिए कैसे लड़ें जब हम खुद ही फ्रीडम फ्री नहीं हैं। तो how can we fight for the values of western world जब हमें वो वैल्यूज़ खुद ही एक्वायर्ड नहीं हुई हुई, तो हम कैसे लड़ लें। तो हमें कुछ ना कुछ स्टेटस दिया जाए, हमारे जो सिटीजन्स हैं उनको एज अ सोल्जर रिक्रूट किया जाए, हमें सेम सब्जेक्ट्स के तौर पर लेके जाया जाए, हमें एज अ कॉलोनी या स्लेव्स लेके ना जाया जाए, हमें कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए, कुछ ना कुछ अथॉरिटी दी जाए।
और गांधी उस टाइम कहाँ बिज़ी थे? रिक्रूट करने में लोगों को कि आओ फ़ौज का हिस्सा बनो, फ़ौज का हिस्सा बनो। कायद आज़म मतलब इस चीज़ को समझने से कासिर थे, मतलब लेवरेज मिल सकता है एक ब्रिटिश की पोजीशन को देखते हुए, और गांधी जो है उस चीज़ को एक्नॉलेज नहीं कर रहे। तो यहाँ से इख्तलाफ शुरू हुआ और जैसे ही जंग ख़त्म हुई, अब गांधी साहब जो हैं वो सत्याग्रह, स्वराज और नॉन कोऑपरेशन की तरफ जा रहे हैं। अब कायद आज़म कहता है कि it's not possible कि हम बिल्कुल ही डिटैच हो जाएं ब्रिटिश से। अगर हम ब्रिटिश से बिल्कुल डिटैच होते हैं it would be destructive. तुम बेटे को बाप से लड़ाओगे, तुम मुस्लिम को मुस्लिम से लड़ाओगे, तुम हिंदू को हिंदू से लड़ाओगे, बजाय इसके कि तुम हिंदू मुस्लिम को आपस में लड़ाओ। तुमने हर जगह फैक्शंस क्रिएट कर दिए हुए हैं, डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दी हुई है, लोग जो हैं वो समझ नहीं पा रहे कि किस साइड पे जाना है। हमें आज़ादी चाहिए, हमें फुल आज़ादी चाहिए, हमें रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट चाहिए, हमें डोमिनियन स्टेटस चाहिए, या हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। गांधी जो थे वो खुद कंफ्यूज थे, वो खुद कहते हैं कि मैं एक वेंडरर इंडिविजुअल हूँ, मुझे खुद समझ नहीं आती मैं क्या कर रहा हूँ। इस चीज़ का एतराफ़ नेहरू ने भी किया है कि गांधी के डिसीजन अक्सर इतने कंफ्यूज होते थे, हम खुद समझ नहीं आता था कि क्या करें। इस चीज़ का एतराफ़ अबुल कलाम आज़ाद ने भी किया है कि गांधी के जो डिसीजन होते थे वो बड़े जो है ना अब नॉर्मल होते थे। तो Jinnah was not alone in that कि गांधी जो है वो बड़े अजीब व गरीब फैसले करता था और यही चीज़ बनी दोनों के रिफ्ट अपार्ट होने की। अब 1920 में जब नागपुर का सेशन हुआ तब गांधी जो थे उन्होंने यही बात की कि स्वराज चाहिए। कायद आज़म ने कहा it would not be possible, it would be destructive. अब यही बात है कि आप देखें गांधी कह रहे थे कि attainment of Swaraj by the people of India by all legitimate and peaceful means. Jinnah immediately objected that it was impractical and dangerous to dissolve the British connection without greater preparation for independence, but Gandhi didn't listen to him. Quaid Azam stage पर आए नागपुर के सेशन में, उन्होंने बात करने की कोशिश की, लोगों ने उनको बात ना करने दी। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि कायद आज़म की जो मैरिज थी उसके बारे में, सेकंड मैरिज थी उसके बारे में। रुती जिन्ना जो थी उन उनसे शादी हुई और वो दिनशा पतीत जो हैं एक पारसी फैमिली थी मुंबई की, बड़ी वेल्दी, उनसे उनसे उनकी बेटी थी। तो कायद आज़म का जो सीन है ना, मैं आपको सुनाता हूँ कि उनके पास गए दिनशा पतीत के पास और उनसे कहा कि मतलब इंटर कम्युनल हारमोनी को इंक्रीज़ करने का सबसे बेहतरीन तरीका मैरिज के अलावा कुछ हो सकता है। तो उसने कहा कि नहीं, अगर कोई मैरिज आप करवा लेते हैं इस तरह की, ये तो बहुत अच्छी बात है। इंटर कम्युनल मैरिजेज़ अगर करवा लेते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है, इससे हमारे जो टाइज़ हैं वो स्ट्रेंथन होंगी। तो कायद आज़म ने कहा कि ठीक है, फिर इसकी शुरुआत हम अपने से आपसे करते हैं, मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। तो इसके ऊपर दिनशा पतीत ने कहा कि चले जाओ यहाँ से और दोबारा कभी नज़र ना आना। लेकिन खैर रुती जिन्ना जब अठारह साल की हुई तो उन्होंने भाग के घर से शादी की और कायद आज़म दार्जिलिंग जो कि इस time Sikkim, chicken neck of India में एक छोटी सी डिस्ट्रिक्ट है, बड़ी प्यारी है, हमारे मरी की तरह की है, वहाँ उन्होंने हनीमून मनाया और फिर वो वापस वापस आए लाइफ में। और उसके दौरान फिर 1920 से लेके 1927 तक का दौर है जिसमें पॉलिटिकल टर्मोइल चलता रहा। जो थी मॉडरेशन जो थी वो एक्सट्रीमिज़म की तरफ कन्वर्ट हो रही थी इंडियन पॉलिटिक्स के अंदर। और साइमन कमीशन आया, दिल्ली डायलॉग हुए, मुस्लिम डायलॉग हुए, और फिर उसके बाद पॉइंट्स आए नेहरू के, नेहरू रिपोर्ट आई, फिर कायद आज़म के पॉइंट्स आए और इसी दौरान कायद आज़म जो हैं वो अपनी बेगम से अलहदा भी हो गए और वो अलहदा हो गई, अलहदा रहने लगी और फिर उनकी डेथ भी हो गई। तो उसके बाद कायद आज़म जो हैं वो उन्नीस सौ तीस में लंदन चले गए, उन्नीस सौ तैंतीस तक वो वहाँ रहे। उसके, उसमें हमारे बताया जाता है कि कायद आज़म जो हैं अल्लामा इकबाल के साथ काफ़ी ख़त व किताबत में रहे, लेकिन जो इस बुक के तवस्सुत से मुझे बात पता चली कि वो अब्दुल मतीन चौधरी साहब थे जो कायद आज़म को इनवाइट करते होते थे और वापस आने का कहते होते थे और उन्हीं के कहने पर कायद आज़म जो है वो वापस आए भी। तो आकर फिर उन्होंने स्ट्रगल शुरू कर दी वही पॉलिटिक्स की। उन्नीस सौ सैंतीस के जो इलेक्शंस होते हैं उसमें कायद आज़म जो है मुस्लिम लीग के थ्रू लड़ते हैं तो और बुरी तरह हारते हैं और नेहरू जो है वो ब्रैगिंग करते हुए कहता है, बल्कि अब कायद आज़म को अगला लाहे अमल दे देता है कि what should you do. Nehru कहता है कि गो टू the people, तुम बंगलों में कमरों के अंदर रहते हुए पॉलिटिक्स करते हो, तुम्हें क्या पता पॉलिटिक्स का, तुम जाओ लोगों के पास जाओ, तुम्हें पता लगे लोग क्या कहते हैं, लोगों के ओपिनियंस क्या हैं। तो it proved out to be a turning point for politics of Quaid Azam. Quaid Azam उसके बाद फिर गली गली गए, कूचा कूचा गए और पॉलिटिक्स की। 1940 के बाद की जो पॉलिटिक्स है वो सेपरेटिस्ट काइंड ऑफ पॉलिटिक्स है, जहां कांग्रेस कह रही थी कि क्विट इंडिया, वहां मुस्लिम लीग कह रही थी डिवाइड एंड क्विट इंडिया। तो यही चलता रहा। 1940 में लाहौर रेजोल्यूशन भी होती है और उसमें मुस्लिम लीग जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाती है। नेशनल गोल का जो है for the very first time Quaid Azam word इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद फिर नेशनल गोल जो होता है वो यही होता है कि मुसलमानों की एक आज़ाद रियासत चाहिए। उसके बाद क्रिप्स मिशन प्लान आता है, फिर शिमला में जाते हैं, ये इंटरम गवर्नमेंट्स बनती हैं और कैबिनेट मिशन प्लान जो होता है वो एक ऐसा प्लान होता है जिसके बारे में कहा जाता है, जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भी कहते हैं कि it was a perfect solution to communal problems in India. अगर उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता तो चीज़ें हल हो जाती हैं और आज हम अनडिवाइडेड इंडिया में रह रहे होते। इसमें, इस बुक में वो कहते हैं, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कहते हैं कैबिनेट मिशन के फेल होने की वजह नेहरू थी। 1946 में जब वो इसकी प्रेसिडेंशियल शिप से हटते हैं कांग्रेस की और नेहरू को बनाते हैं तो नेहरू अपना बयानिया चेंज कर लेते हैं कैबिनेट मिशन के, जिसको वजह बनाकर मुस्लिम लीग फिर इसको रिजेक्ट कर देती है। उसके बाद कांग्रेस इसको रिजेक्ट करती है, फिर मुस्लिम लीग एक्सेप्ट कर लेती है, फिर कांग्रेस इसको एक्सेप्ट कर लेती है और फिर रिजेक्ट कर देती है और ये बात घटाई में पड़ जाती है। फिर इंटरम गवर्नमेंट आती है शिमला में, वेवल प्लान ले लेके आता है। उसके बाद फिर तीन जून का फार्मूला आता है और पार्टीशन हो जाती है। उसके बाद आखिरी चैप्टर है फिर से कराची का, जिसमें बड़ी हार्श मेमोरीज़ हैं और जो बेटी होती हैं दीना, वो कायद आज़म के पास आके कहती हैं कि मैंने एक लड़के को पसंद किया जो पारसी बैकग्राउंड का है, तो मैं उससे शादी करना चाहती हूँ। कायद आज़म कहते हैं कि there are millions of Muslim boys in India, why don't you marry one. तो वो कहती हैं there are millions of Muslim girls in India, why don't you marry one. तो obviously she was the daughter of Quaid Azam. Quaid Azam जिसको कोई भी आर्गूमेंट्स में हरा नहीं सकता था, ऑब्वियसली उसकी औलाद भी ऐसी होनी थी जिनको कोई आर्गूमेंट में ना हरा सके। तो कायद आज़म का अपनी बेटे के साथ रिलेशन जो है वो काफ़ी ख़राब हुआ। कायद आज़म ने उनको अपनी बेटी कहने से इनकार कर दिया और जब भी उनसे कोई पूछता था तो वो कहते थे कि I have no daughter. और उनको जब भी ख़त व किताबत होती थी बाद में तो वो उनको मिस वादिया कहकर बुलाते थे बजाय अपनी बेटी के।
उसके बाद 11 सितंबर 1948 को कायद की डेथ हो जाती है और बाकी के इवेंट्स जो हैं वो आप सबके सामने हैं कि उनका क्या विजन था स्टेट के बारे में और आज हम कहाँ खड़े हैं इकोनॉमिकली रुइनस डेमोग्राफिकली डिज़ास्ट्रस और पॉलिटिकली इंस्टेबल आज अगर कायद आज़म आके देख लें अपने पाकिस्तान की हालत तो शायद वो कहें कि it's better to live in undivided India.